गाइस, अगर आप हरियाणा का व्हीकल यूज़ करते हैं और उसके लिए high security number plate book कराना चाहते हैं तो यह वीडियो आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी, क्योंकि आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप काफ़ी आसान स्टेप्स को फॉलो करके अपने व्हीकल के लिए high security number plate book करवा सकते हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो मेरे चैनल को Subscribe कर दो, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दो। तो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस आपको एक इन्फॉर्मेशन देनी जरूरी है, वह है अगर आप हरियाणा का व्हीकल यूज़ कर रहे हैं और हरियाणा के अंदर हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दूसरे स्टेट में रहते हैं और हरियाणा का व्हीकल यूज़ कर रहे हैं तो आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि हरियाणा गवर्नमेंट ने अभी तक वह सर्विस अभी तक अलाउ नहीं करी, मतलब होम डिलीवरी की। जैसे दिल्ली के अंदर है, अगर आप अपने व्हीकल के ऊपर high security number plate लगवाना चाहते हैं तो आपके घर पे वह डिलीवरी देने आएंगे, तो काफ़ी इजी हो जाता है। लेकिन हरियाणा में ऐसा नहीं है। आप अगर यूपी में या दिल्ली में रहते हैं और आप हरियाणा का व्हीकल यूज़ कर रहे हैं, मतलब किसी भी राज्य में रहते हैं और हरियाणा का व्हीकल यूज़ कर रहे हैं, तो आपको हरियाणा में जाना ज़रूरी है। मतलब वहीं का डीलर ही आपको मिलेगा, जो आप आगे वीडियो में देखेंगे। वहीं के किसी एक डीलर को आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, सिलेक्ट करने के बाद उसी डीलर के पास आपको जाना पड़ेगा और वही आपका नंबर प्लेट लगाएगा। मतलब ये है कहने का, आपके घर पे डिलीवरी नहीं होगी high security number plate की। तो ये छोटी सी इंफॉर्मेशन देनी थी। तो चलिए अब आगे वीडियो में बढ़ते हैं। गाइस सबसे पहले hsrphr.com site को ओपन कर ले, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे आते ही आपके सामने सबसे पहला जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है हाई सिक्योरिटी का, तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। इस पेज के अंदर आपको सिंपल सी इंफॉर्मेशन भरनी है। सिंपल इंफॉर्मेशन क्या है वो बता देता हूँ। सबसे पहले रजिस्टर्ड नंबर, मतलब आपके व्हीकल का रजिस्टर्ड नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद चेजिस नंबर, उसके बाद इंजन नंबर और कैप्चर्ड कोड, उसके बाद क्लिक here के ऊपर क्लिक कर देना है। अब ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से आएगी? आपके रजिस्टर्ड सर्टिफिकेट के ऊपर, मतलब आरसी। आरसी से आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं इसके अंदर भर देता हूँ। भरने के बाद मैं क्लिक here के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही ठीक इसके नीचे एक और इन्फॉर्मेशन आएगी जिसके अंदर आपको सिर्फ टैली करना है कि ये इन्फॉर्मेशन सही है। आ, वैसे मैक्सिमम ये सही होती है। ये पूरा देखने के बाद आपको यहाँ पे और नीचे की तरफ जाना पड़ेगा जहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। तो यहाँ पे थोड़ा नीचे स्लाइड करते हैं। यहाँ पे आपका मेन इन्फॉर्मेशन भरनी है, मतलब आपके व्हीकल से रिलेटेड। वह क्या है, ओनर नेम, मतलब किसके नाम पे वह गाड़ी रजिस्टर्ड है। उसके बाद ईमेल आईडी, उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर, उसके बाद एड्रेस, मतलब बिलिंग एड्रेस कहाँ का हो, उसके बाद सिटी, उसके बाद स्टेट, ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है जो आप ध्यान से इसमें भर दें, वो मैंने इसके अंदर भर दिया है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर दें। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते ही अब आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। अब आपको इस पेज के अंदर फिटमेंट लोकेशन सिलेक्ट करनी है, मतलब आपकी जो high security number plate है आपके घर पे डिलीवर नहीं होगी, आपको उस लोकेशन पे जाना होगा। जो भी लोकेशन आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे, मतलब जिस भी डीलर का यहाँ पे आप सिलेक्ट करोगे आपको वहीं पर जाना पड़ेगा। और जो टाइम स्लॉट आप आगे मैं आपको बताऊंगा कैसे टाइम स्लॉट सिलेक्ट किया जाता है, लेकिन आपको सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आपके किस डीलर के पास आपको जा, जा सकते हो, आपके नियर है वो, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। सबसे पहले तो मतलब कौन सा आप सिटी में रहते हो तो वह सिटी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप सिटी नहीं सिलेक्ट करना चाहते, मतलब आपको पिन कोड नहीं पता या डीलर की इन्फॉर्मेशन आपको नहीं पता, तो आपको नीचे सारी जानकारी मिल जाएगी। मतलब हरियाणा में जितने भी डीलर हैं जो high security number plate लगाते हैं और जो गवर्नमेंट की तरफ से अप्रूव्ड हैं, उन सब की जानकारी आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिल जाएगी। इसमें से किसी भी एक को आपको सिलेक्ट कर लेना है, मतलब जिस भी जगह पर आप रहते हो तो वो वाली जगह को आप सिलेक्ट कर लें। तो यहाँ पे काफ़ी सारे हैं, मैं जैसे फरीदाबाद में रहता हूँ हरियाणा के, तो फरीदाबाद का देख लेता हूँ इसके अंदर कौन कौन से डीलर बैठे हैं। तो यहाँ पे चार डीलर बता रहे हैं, तो इन चारों में से मैं किसी के पास भी जाकर अपनी high security number plate लगा सकता हूँ। तो मेरे को एक सिलेक्ट इसमें से कर लेता हूँ, जैसे एन एच पी सी ये सिलेक्ट करा। सिलेक्ट करते ही यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ जाएगी उसकी पूरी कि वो उसका क्या एड्रेस है। तो ये देखने के बाद कंफर्म डीलर, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ऐसे ही आप जो भी डीलर सेलेक्ट करेंगे उसके ऊपर भी ऐसे ही कंफर्म डीलर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट एक आ जाएगा अपॉइंटमेंट स्लॉट। अब आपको यहाँ पे अपनी डेट सिलेक्ट करनी है कि किस डेट को आप जाना चाहते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारी डेट होंगी, इसके अंदर आपको साफ बताया जाएगा कि किस कलर की खाली है और किस कलर की बुक हो चुकी है और किस कलर की मतलब वो है हॉलीडे है। यहाँ पे अभी आप मंथ चेंज नहीं कर सकते, तो जो सा मंथ ये बताएंगे उसी मंथ में आपको जाना ज़रूरी है, उसी में से कोई एक डेट सिलेक्ट करनी ज़रूरी है। तो मैं इसके अंदर से फर्स्ट जो डेट है तो उसे सिलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है, मतलब उस टाइम मैं जा सकता हूँ। तो यहाँ पे जैसे सिलेक्ट करेंगे तो सिलेक्ट करते ही उसके नीचे कंफर्म टाइम का आ जाएगा कि ये ये टाइम स्लॉट है, इसके बीच में आप जाके फिटिंग करवा सकते हैं अपनी high security number plate की। ठीक है, अब यहाँ पे कोई सा भी एक टाइम स्लॉट सिलेक्ट करना पड़ेगा, तो जोन सा भी आपको सूटेबल लगे आप वो वाला सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन मेरे को दो से चार का टाइम स्लॉट बिल्कुल सही लग रहा है। तो यहाँ पे अवेलेबल के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ये सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे की तरफ जाना है। नीचे की तरफ जाएंगे, कंफर्म एंड प्रोसीड का बटन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दें। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा, जिसके अंदर बुकिंग समरी के बारे में बताया जाएगा कि ये बुकिंग समरी है, मतलब किस डीलर के पास आपको जाना है अपनी high security number plate लगवाने के लिए। ठीक है, और यहाँ पे आपको टाइम्स बता दिया गया है और मंथ बता दिया है और डेट बता दी, पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको बता दी है, चेजिस नंबर हर चीज़ बता दी है। ये एक बारी टैली कर लें, एक बारी चेक कर लें। चेक करने के बाद आपको कंफर्म एंड प्रोसीड के ऊपर सिंपली क्लिक कर दें। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। न्यू पेज के अंदर क्या है, वेरीफाई डिटेल एंड पे। तो ये वाला एक पेज ओपन हुआ है जिसके अंदर आप देख लें, आपका नाम लिखा होगा, आपका मोबाइल नंबर लिखा होगा, ईमेल आईडी और एड्रेस। उसके बाद यहाँ पे ना नंबर डालने को कहा है। अगर सेम नंबर आपने यही यूज़ करना है तो टिक कर दे कि यही नंबर है मेरा, तो आपका यही नंबर सेम नीचे भी शो हो जाएगा। ठीक है, ये मैंने सेम कर दिया क्योंकि मेरे सेम नंबर है। अगर आपका दूसरा नंबर तो आप दूसरा नंबर भी इसमें एंटर कर सकते हैं। अब आप जैसे ही नीचे की तरफ करेंगे तो high security number plate के क्या चार्जेस हैं वह यहाँ पे शो होंगे। पूरी डिटेल से आपको बताया गया है कि जो फिटिंग करेंगे उसके क्या चार्जेस हैं और आपके high security number plate के क्या चार्जेस हैं और पूरा इसका टोटल जीएसटी सब बता दिया है, सात सौ रुपये चार्जेस हैं। तो ये पूरा देखने के बाद आपको नीचे कंडीशन है, टर्म एंड कंडीशन, इस बॉक्स के ऊपर आपको सिंपली टच कर देना है और पे ऑनलाइन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपको सबसे पहले ऑनलाइन पे करना पड़ेगा तभी आपको एक रिसिप्ट मिलेगी। ठीक है, अब यहाँ पे आप किसी भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, मतलब वॉलेट से, नेट बैंकिंग से या डेबिट कार्ड से, यूपीआई से, हर एक माध्यम है इसके अंदर आप जिससे पेमेंट इसमें कर सकते हो काफ़ी ईजिली। मैं इसके अंदर डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहता हूँ तो मैं कार्ड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके कार्ड की इन्फॉर्मेशन भर के उसके बाद कार्ड का जो ओटीपी आता है, मतलब बैंक की तरफ से ओटीपी आता है, वो भी इसके अंदर मैंने एंटर कर दिया है। एंटर करने के बाद थोड़ा सा प्रोसेस होगा, मतलब पेमेंट होगी। पेमेंट देखिए सक्सेसफुल हो गई है। सक्सेसफुल होते ही यहाँ पर मेरे शो हो जाएगा कि आपकी पेमेंट आ गई और आपकी यह रिसिप्ट है। इस रिसिप्ट को आप प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं और नहीं तो आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके भी रख सकते हैं। वह कैसे करना है आपको मैं ये बता देता हूँ। ये ऑर्डर नंबर है, ये भी आपको संभाल के रखना है, लेकिन आपका रिसिप्ट आ गई है तो रिसिप्ट ही आप संभाल के रख लें, वही सही रहेगा। तो इसका प्रिंट आउट निकाल के एक आपको रखना ज़रूरी है। मतलब आपको कोई भी अगर पुलिस वाला, ट्रैफिक पुलिस वाला पूछता है कि आपने high security number plate क्यों नहीं लगाई, तो आप अपनी यह बुकिंग स्लिप दिखाकर बच सकते हैं। आपको कोई भी चालान भरने की जरूरत नहीं होगी। गाइस, अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को करें लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा Share करें और मेरा चैनल अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो मेरा चैनल Subscribe कर लें। Thank you.